हलो नमस्ते वेल्टम्टुम्टॡ मा में डिसकस गरने सों क्रिसिपिकास बैंक लिमिटेट को लेबल फोर फाइफ को लागी इंपॉर्टन टॉपिक परसेंटेज इसको पर ना प्र टू एस मा में पास ओडा अन्य महत पून क्वेशन कुछ अगरने सों वीडियो एक दम यूसफुल सा तेसले सला एंड समा हेरनो वाला विदाओ वेस्टिंग मस ताइम लेस्ट गेट स्टाइब क्वेशिन नमबर वन A को 5% तलब बराबर B को 15% तलब रहेचा रब B को 10% तलब बराबर C को 20% तलब रहेचा यदि C को तलब रूद 2,000 हो वने A, B रज C को कुल तलब कती होला यह आमले निकलने त सो आमले लास्ट मा A प्लस B प्लस C को तलब लाए जोडे वने कती आउसा वनेर निकलने हो यो प्रश्णमा अब यानेरा कंडिशन के दियेगुशा वन्दारी A को 5% तलब बराबर B को 15% तलब रहेचा यह लाए एसरी लेखना सक्केंचा 5% of A बराबर 15% of B भने रहा मिल लेखना सक्सा अब दुरेटे साइड मा परसेंटेज सहा बने परसेंटेज परसेंटेज कैंसल बाया जो रतेस पसाड़े 5 ले परसेंट तलब बराबर C को 20% रहेचा 10% of B बराबर 20% of C यही तरिकाले सिंप्लिफाइ गरदा यहाँआवट B को भैल्या हो 2C यह तो 10% रब 20% दुई परड़क 2C यह आमले और गो रिलेशन निकाले हूँ अब यहाँआ अनूँसा आमला यह C को तलब दिएको 22,000 यह तरिकाले आमले C को तलब लाइ यहाँआ निरा लेर राहे हूँआ B निकालना सकिन चाँ आमले लेखना सक्साँ salary of B B को salary बराबर 2C means 2 into 2000 बराबर 4000 रते से गर्र salary of A A को salary आमे संगज़ 3B 3 into B को बैल्यू राखने हूँ B को बैल्यू 4,000 हो 4 तनिया 12,000 रुपया तरह प्रशनले आमले सोच्छ तिन तलाइ जोडे रा कोती हूँँच salary of A plus B plus C बराबर 12,000 प्लस 4,000 प्लस 2,000 is equal to 12,162,18,100 रुपीज 18,000 यसको आंसर हूँच आईता एकदमे सजीलो होग तवाईले बुजनुबएको वला Question number 2 एउटा TV को मुल्ले 25% ले ब्रिद्धी भायो नया मुल्ले लाइ कती प्रतिशत ले काम गरियो भने सुरूइ कई मुल्ले बराबर हुँच यह आमले निकालने थ अब एसला एकदम shortcut तरीकाले पिनी गरना सकीन स एस रिलेक्सन आन्या कती पर्षेंट ले ब्रिद्धी भायो तेस पचाड़ी डिबाइड बाई 100 प्लस 3,000 पर्सेंटेज जती ले ब्रिद्धी भायोचा गोणा सय गर दिनी हो बने इसको एंसर तबाईगो 20 पर्सेंटेज आयाल स इसको मतलब नया मुल्ले लाई 20 पर्सेंटेज ले कौम गरियो बने ठिक पुरानु मुल्ले बराबर बनावना सकीन च यह इसको शॉटकटो तो आमले यहानी रो पुरा प्रोसेस देहाँनों पर सा सो मानो लेट ओरिजनल प्राइज ओफ टीवी टेलिविजन को जुन ओरिजनल प्राइज सा त्यों वने को रुपीज हंड्रेड हो वने आमले सपोस गरेऊं तबाई एक्स पनी मानना सकनों चा अब मुल्य 25 पर्षेंड ले ब्रिद्धी भयो सो न्यू प्राइज नया प्राइज कती हुन्छ हंड्रेड प्लस 25 पर्षेंटेज ओफ हंड्रेड यो डारेट आयाल सा एक्से पच्चीज अब हामलाए प्रशनल लिके बंचा बंदारी नया मुल्य लाए कती प्रतिशद ले काम गरनु परशा सो मानों लेट न्यू प्राइज शुड बी डिक्रीजड बाई एक्स पर्सेंटेज मानों नया मुल्य लाए एक्स पर्सेंटेज ले काम गरनु परशा नया मुल्य बट यदी X percentage गटाई दिने हो बने कति आउनु परे हो सेम ओरिजिनल प्राइस जथी तो आमले यानि रख्के लेखनु परे हो बने री 125 नया मुल्य बट यदी X percentage काम गर दिने हो बने कति बननु पर सा पुरान मुल्य सुरू को मुल्य मतलब 100 रुपया अब यसला है सिंप्लिफाई गर दायरी यो 100 लाइ यता लियाओनू रो यो X percentage लाइ यता लगनू सो X 25 माइनस 100 बराबर X percentage of X 25 बने रहूंच यो सो यो यह याल्जा हामरो 25 बराबर X percentage of X 25 और 25 बराबर X percentage बनना ले X by 100 गुणा X 25 यहले काड़ देनूस 25 ले 4 पटक 5 पटक राबर सिंप्ली क्रोस मल्टिप्लाई गरने आमले सो 25 गुणा 4 100 बराबर 5 X तो यह आवड़ X को वैल्य आयाल स 20 सो यह को मतलब 20 percentage ले येदी मुल्य काम गरियो वने ओरीजनल प्राइस निकालना सकीन छाईता question number 3 यहदी X Y 2 नाम को expression मा X रऊ Y 2 को मान 20 percentage ले गहते होगह पुरे expression को मान कती ले गहते होगह योव हमे पत्ता लगाउने हो सो येलाई सुर्मा येशरी बुझनुसकी X को वैल्यू जे सुके रहे को होला 5, 10, 150 हमलाईता थास है न येदी तेसलाई 20 परसेंटेज ले घटाई दिने हो बने कती पांकी रहांच X को केवल 80 परसेंटेज मात्रब बांकी रहांच ये तवहले बुझनु पर्यों Similarly, Y को वैल्यू जे सुके रहे को होला तेलाई पनी 20 परसेंटेज ले घटाई दिने हो बने तेसको बनी कती पांकी रहांच और C परसेंटेज बांकी रहांच सो हामे संग या निर ओरिजनल जुन छ ओरिजनल एक्सप्रेशन तेलाई ओरिजनल एक्सप्रेशन हो X Y स्क्रेशन रतेश पसाडी न्यू एक्सप्रेशन जुन बन्छ नया जुन बन्छ गटाई सके पसी तेलाई कती हुन्छ अब यो अगाडीको X को वैल्यू लाई 20 परसेंटेज ले घटाई दिने हो बने तर याणि रव Y को स्क्रेशन थेले आम ले एता पनी स्क्रेशन लेगने हो अब असी परसेंटेज अब X बननाले 4X by 5 हुन्छ रा असी परसेंटेज अब Y बने को 4Y by 5 हुन्छ तर येसको हाम्रो hvorल स्क्रेशन याणि रबराबर 4X by 5 जस्तागोते स्ताई यह बढ़ा अल्चो 16y² डिवाइड़ बाइ 525 रहे लाइज सिंप्लिफाइ गरने होगने 16 इंटु 4 64xy² डिवाइड़ बाइ 125 बने रहा हो साइता यह आमरो नया एक्सप्रेशन बन्यो 20-20 परसेंटेज ले घटाइ सेगे बची अब यह दुटा 20 को फरक कती बत नयार पुरान 20 को फरक शो ओरिजनल हो xy² नया हो 64xy² डिवाइड़ बाइ 125 रहे लाइज सिंप्लिफाइ गरदा 125 वोड़ 64 गोटियों मने xy² बाइ 125 पायालच अब यह लाइज हामले परसेंटेज मान निकाल दिने हो तो परसेंटेज अफ डिफ्रेंस बराबर 130xy² डिवाइड़ बाइ 125 ओरिजनल गदी धियो xy² भाग गरदा हमेशा ओरिजनल एक्सप्रेशन ले भाग गरणू गुणास सवे तो इसमा xy² xy² काट्टियों पाचिस ले भाग गरदा 5 पटक यह गयालच 4 पटक 130 x 4 गरदी ने हो वने विची 22 से 44 भने रायालच रो डिवाइड़ बाइ 5 बाइड़ गरदी ने हो ने एसको एंसर आयालच आमरो 48.8 परसेंटेज ले नया वैल्यू घटे को रहे साइथा Q4 Q4 बाइड़ प्रश्नमा बन देशा कुल मत को संख्या 84 से थियो So एसको येदी 25 परसेंट मत हरो बदर भाए बने सदर मत को संख्या कोतीज पहला आमित्यों निकाल सो So total valid words सदर मत को संख्या बराबर 75 परसेंट कीना 25 परसेंट बदर भाए सो बचे 75% 75% of 84 से 35% बनना ले 3 by 4 बायाल से इंटू 84 से ता 4 ले 84 सेले काट दिने वने 81 81 गुणा 3, 63 से यो आमरो आयो टोटल वैलिड वोट या कुल सदरमत अब एसको 52 परसेंटे चाई यहटा उम्मेद्वार ले प्राप्त गरी सक्यो तेसे वह और को ले कती प्राप्त गरे को ओला 48% स्वामी लेखना सक्साओं number of valid votes obtained by other candidate और को उम्मेद्वार ले प्राप्त गरे को सदरमत को संख्या बराबर 48% of 63 से अब 48% काँ वटा आयो स्वाय वटा हामले 22% गटाई देगो मतलब पहलो उम्मेद्वार ले 22 पाया वने और को ले ता 48 ने पाऊँचा सो डाइरेक्ली आमले लेख दिवाई त सो 48% बनना ले 48 by 100 गोणा 63 से तो यह 00 काड़ दिनो अवह 48 गोणा 63 गर दिने आमले तो इसको एंसर आयाल सा 3024 सो और को केंडिडेट या उम्मेद्वार ले 3024 सदर्मत प्राप्त गरेको रह जायेता लईयो वीडियो को लास्ट क्वेशन क्वेशन नंबर 5 यह उटा बेक्ति ले आफनो आमदानी को 75% खर्शा गर शा उसको आमदानी 20% ले ब्रिद्धी र खर्शा 10% ले ब्रिद्धी हुँदा उसको बचत कती प्रतिशत ले ब्रिद्धी हुँँच यह आमले निकालने इता जो मानाओ लेट ऊरिजनल इंकम आफ मैन त्यों ब्रिद्धी को ओरिजनल इंकम मान भस र penso 對啊 अब यह 1001 को 75% उसले खर्शा गर्शा शो इमांट को श्पेंट । यह यह उसमी एक्सपेंट डीचर भनी बनना सक्साँ उसले खर्शो गर्शा बराबर 75% of 100 मतलब रुपीज 75 उसले खर्चा गर्चा ता उसको सेविंग कतिवा बचत कतिवा सेविंग्स पराबर 100-75 बराबर रुपीज 25 उसको सेविंग हुने रहेचा कुन बेला जब उसको तलब 100 रुप्या हुन्च अब उसको आम दानी 20% ले बढ़ेओ बन्देशा सो न्यू इंकम लेख दिवा हामले नया इंकम कतिवांच पहला थियो 100 20% ले बढ़ेओ सो यो बयालजा आमरो 120 तरह प्रश्णली के बन्दारी उसको खर्च बनी 10% ले बढ़े गोशा अब यहा निरा धेरेले के गल्दी गरना सक्षन बन्दारी शुरूमा 75% खर्च थियो तेसपसी 10% ले बढ़े मतलब 85% बढ़े वला यो गलत हुन्छा इत यहा निरा तबले के बुजन बढ़े बन्दारी 10% ले उसको खर्च ब्रच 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 बढ़े वला यो पुरानो खर्च कथिशा 75% तेसमा 10% अजब ब्रच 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 गरने हु हामले अब तबाई निकालनोंच नया बसत कती सत नया सेविंग्स कती वह उसको बढ़े को रकम 12-82.5 येदी हामले गर दीने होगने 12-82 येदी गटाउंट आहेरी 38 अंसर उन्चे इसको 38.5 अजब गट्योंच सो 37.5 रुपया उसको नया सेविंग रहे च अब आमले प्रशनले सोद देच उसको बचत कती प्रतिशत ले ब्रिद्धी उन्चे बचत कती प्रतिशत ले गुणा 100 बराबर माधियायल च साड़े बार तोला उन्च पच्चिस गुणा 100 रुपयार येदी येलाई सिंप्लिफाई गर दीनी ओबनी साड़े बार ले 2 पटक, 2 ले 100 ले 50 पटक सो 50 परसेंटेज आयो एसको मतलब उसको नया बशत पसास प्रतिशत ले ब्रिद्धी भएको शाईता लग यो वीडियो मा एतीनी होप एसमाट डिसकस गरेका कोईशन सरू तपहले रामरसंग भुजन भएको वाला ये दियो वीडियो मन पर एको सहवने लाइक रोशेर पक्के मिन गरनू सरू मेरो यूट्यूब चैनल मैथ अटिक्शन लाइ सब्सक्राइब गरना जाए न भूलनु वाला मै येसता यूस्फुल वीडियोज लेरो तबहे को लागी टाम आओ दे गरने सू और ये गला की बीडा उंँ तो थाले को लाइगा टाम आओ जो थाले को लगभा न शू तक वर वसिंग वाजिक येविड गरनू